नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED result 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 18 जुलाई 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। तो दोस्तों, इस समय की पहले बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखते हैं। इंतजार की दोस्तों हमारी जो घड़ियां हैं वो समाप्त होने वाली हैं और DELED का प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester result जारी होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, रिजल्ट के लिए सिर्फ deled result dot com. जी हाँ दोस्तों, deled result dot com website के माध्यम से आप लोग अपना रिजल्ट सबसे पहले डाउनलोड कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, जो हमारा रिजल्ट कुछ ऐसा दिखने वाला है। तो दोस्तों, जब आप द्वितीय semester का रिजल्ट डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर देखिए सेकंड semester, या आप में थर्ड लिखा होगा, कुछ बच्चों में फर्स्ट लिखा होगा, कुछ बच्चों में फोर्थ लिखा होगा। नंबर दोस्तों आपका एक तरफ एक्सटर्नल, एक तरफ इंटरनल नंबर शो किया जाएगा। बस आप रिजल्ट डाउनलोड करते ही रिजल्ट का स्टेटस आप देखेंगे, यहाँ पर पास लिखा है या फेल। पास लिखा है तो भैया खुशखबरी है, आपका सभी विषय में भैया जो ठीक है सब्जेक्ट क्लियर हो गया, मतलब आपकी कोई बैक नहीं है। रिजल्ट जब जारी होगा तो दोस्तों रिजल्ट हमेशा हर एक बैच का एक साथ जारी होता है, चाहे तेरह बैच हो, चौदह बैच हो, पंद्रह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस। एक और दोस्तों बड़ी खबर, यहाँ पर वेबसाइट है, यहाँ से रिजल्ट आपका डाउनलोड होगा। उसके बाद देखिए ctet का पेपर दिसंबर में, ये छात्रों के साथ एक बड़ी नाइंसाफ़ी है, एक बड़ा धोखा है। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे, एक नोटिस जारी किया गया था राजस्व लेखपाल के लिए कि जो पेपर है 24 जुलाई के स्थान पर अब 31 तारीख को होगा। तो हर एक अपडेट आज हम इस वीडियो में देखेंगे, तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। कुछ और बड़ी खबरें आपके सामने रखेंगे। इस विभाग में 26 साल के बाद होगी शिक्षकों की भर्ती। भैया कौन सा विभाग है जहां पर 26 साल से वैकेंसी नहीं आई। उसके बाद अब मदरसों में भी रखे जाएंगे टीईटी पास शिक्षक, पूरी अपडेट यहाँ पर भी देखेंगे। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे 6800 पदों पर साधना देश के विपरीत थी भर्ती की तैयारी। अभी इस वीडियो में हम पूरी खबर को देखने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे महिलाओं दिव्यांगों के पद चुन लिए ओबीसी अभ्यर्थी। उनहत्तर हजार सहायक सहायक अध्यापक भर्ती में 6800 पदों का मामला है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर आप लोग अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, उनहत्तर हजार जो इससे पहले वैकेंसी आई उसमें सबसे बड़ा जो घोटाला हुआ वो आरक्षण का हुआ। जो बच्चे ओबीसी कैटेगरी के थे, sc कैटेगरी के थे, उन बच्चों के साथ बड़ी नाइंसाफी हुई, लेकिन उनके साथ साथ महिलाओं और दिव्यांगों के पद भी दिक्कत में आए। ठीक है, पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपके मन में सवाल होगा कि आप लोग DELED का रिजल्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले DELED का जो रिजल्ट है उसको कैसे गूगल के माध्यम से सर्च करके डाउनलोड करना है उसका पूरा प्रोसेस देखेंगे। उसके बाद आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा ताकि आज की बड़ी अपडेट भी आप देख। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर में गूगल ओपन कर लेना है और सर्च क्या करना है, D E L E D R E S U L T डॉट में C O M D L Ed result dot com आपको सर्च करना है। जैसे दोस्तों आप लोग D L Ed result dot com website search करेंगे तो देखिए आपके सामने दोस्तों वेबसाइट आ जाएगी DELED result 2022। आपको इसको सिंपल सा ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए दिख रहा होगा DELED first semester, second, third, fourth semester result 2022। ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको ctet रिजल्ट की अपडेट चाहिए या ctet 2022 का नोटिफिकेशन आ चुका है, यहाँ से दोस्तों अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यूपी tet का मामला हाई कोर्ट में चल रहा है, बीएड प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर होगा या नहीं, पूरी अपडेट यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको DELED की परीक्षा DATE SHEET डाउनलोड करनी है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल अभी हमें DELED का रिजल्ट देखना, तो सिंपल सा क्लिक here पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक नया पेज खुलेगा जहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं DELED first semester result, second semester, third semester, fourth semester, सभी रिजल्ट का लिंक दिया गया है। उसके बाद दोस्तों fourth semester scrutiny, first semester, second, third, पिछला स्कूटनी का रिजल्ट आप देख सकते हैं। 2019 बैच का फर्स्ट सेमेस्टर प्रमोटेड रिजल्ट था दोस्तों, यहाँ पर अपडेट है। उसके बाद आप देख सकते हैं हर एक अपडेट रिजल्ट की यहाँ पर दी जाती है। फिलहाल दोस्तों हमें result first semester, second, third और फोर्थ का देखना है, तो किसी भी सेमेस्टर का रिजल्ट देखना तो यहाँ पर डाउनलोड पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको दिख रहा होगा DELED first semester result 2022 link activate soon. जी हाँ दोस्तों, अब ये सेकंड, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का लिंक जो है बहुत ही जल्द एक्टिवेट होने वाला है। अगर दोस्तों आप पुराना रिजल्ट देखना चाहते हैं तो जैसे यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ठीक है, आपको एक नए पेज के माध्यम से अपडेट मिल जाएगी। जैसा कि दोस्तों आपने देख लिया DELED स्कूटनी परिणाम घोषित कई फेल, तो पिछला रिजल्ट था, तो हर एक रिजल्ट की अपडेट आपको D L Ed result dot com website पर मिल जाती है। तो गाइज इस वेबसाइट के माध्यम से सबसे पहले आप लोग अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना। जैसे एक बात और आपको बता दें, जब रिजल्ट आता है तो पहले दोस्त यहाँ पर एक नोटिस जारी किया जाता है कि कितने बच्चे पास हो रहे हैं, कितने बच्चे फेल हो रहे हैं, सब कुछ आपको वेबसाइट के माध्यम से बताया जाता है। और आपको दोस्तों बता दें जब रिजल्ट घोषित होता है, ठीक है, जैसा कि सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट कुछ ऐसा शो करेगा, यहाँ पर आपके इंटरनल नंबर, एक्सटर्नल नंबर ये सब शो करेंगे। उसके बाद थर्ड सेमेस्टर का देखिए जो बैक पेपर का रिजल्ट या स्कूटनी का रिजल्ट आता है कुछ ऐसा शो होता है। तो हर एक अपडेट आपको D L Ed result dot com website के माध्यम से मिल जाएगी। तो लगातार दोस्तों चेक करते ही रहिए और ये लिंक बहुत ही जल्दी एक्टिवेट होने वाला है और उम्मीद है कि जब आप इसको चेक कर रहे होंगे तब तक लिंक एक्टिवेट हो गया होगा। चेक करिए और अपना रिजल्ट सबसे पहले डाउनलोड करिए। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि रिजल्ट डाउनलोड करने का पूरा तरीका आप समझ गए होंगे। देखिए मोबाइल में आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। देखिए मात्र दो सेकंड में वही बच्चे रिजल्ट डाउनलोड कर पाते हैं जो बच्चे एक्सपर्ट हो जाते हैं, ठीक है। पहली बार में दो सेकंड में रिजल्ट डाउनलोड नहीं होता है, हाँ, लेकिन जब तीन चार बार आप रिजल्ट डाउनलोड करने लगेंगे तब रिजल्ट आपका दो दो सेकंड में भी डाउनलोड होगा। अब आप कहेंगे भैया पहली बार तो हम सर्च करेंगे डी ई एल स्पेलिंग पूरा लिखेंगे, तो गाइज इतना समय तो यहीं लग जाएगा। तो गाइज देखिए होता क्या है ना, जब कोई वेबसाइट आप बार बार सर्च करते हैं तो वो आपके सर्च हिस्ट्री में आ जाता है। तो बस एक क्लिक में वेबसाइट खुलेगी, रोल नंबर डालना है, ठीक है, रिजल्ट आपका ओपन, आसान। चलिए दोस्त, इस अपडेट को पहले हम आपके सामने रखते हैं, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में जिन अड़सठ सौ पदों पर ओबीसी व एससी एसटी अभ्यर्थियों की नियुक्ति की तैयारी थी, वे पद महिला अभ्यर्थियों और दिव्यांगों के थे, क्योंकि भर्ती में इन्हें पर्याप्त आरक्षण नहीं मिल सका था। इसका खुलासा राज्य सरकार की ओर से हाई कोर्ट में दाखिल 5 जनवरी 2022 के शासनादेश से हुआ। यह शासनादेश अब तक किसी के सामने नहीं आया था। हालांकि अड़सठ सौ अतिरिक्त पदों पर नियुक्ति के विरुद्ध दाखिल याचिकाओं पर हाई कोर्ट की प्रधान पीठ और लखनऊ बेंच से पहले ही रोक लग चुकी है। राज्य सरकार की ओर से इस मामले में हाई कोर्ट के निर्देश पर 5 जनवरी 2022 को जारी शासनादेश दाखिल किया गया। यह शासनादेश प्रतीक मिश्र की ओर से दाखिल याचिका पर हाई कोर्ट के निर्देश पर दाखिल किया गया। इसकी दोस्तों एक प्रति याची के अधिवक्ता को भी देने का निर्देश दिया गया था। याची के अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी का कहना है कि याचिका में अड़सठ सौ अतिरिक्त पदों की नियुक्ति रोकने की मांग की गई, क्योंकि उनहत्तर हजार पदों पर चयन व नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इस संबंध में जब कोर्ट ने 5 जनवरी 2022 का शासनादेश तलब किया तो उससे जानकारी मिली कि शासनादेश दरअसल महिलाओं व दिव्यांगों को मिलने वाले क्षैतिज आरक्षण के संबंध में था, जिन्हें उनहत्तर हजार भर्ती में निर्धारित आरक्षण नहीं मिल सका। अधिवक्ता त्रिपाठी का कहना है कि 5 जनवरी 2022 का शासनादेश जारी होने के बाद उसे कभी सार्वजनिक नहीं किया गया। हाई कोर्ट के निर्देश के बाद पहली बार इसे मतलब सामने लाया गया है। शासनादेश से स्पष्ट है कि महिलाओं और दिव्यांगों का आरक्षण नियमानुसार पूरा कर नई चयन सूची जारी करने का निर्देश दिया गया था और इनके स्थान पर ओबीसी व एससी एसटी अभ्यर्थियों को सीधा आरक्षण देते हुए चयन कर लिया गया। नई चयन सूची भी जारी कर दी गई, लेकिन इस पर काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होती उससे पहले ही हाई कोर्ट ने रोक लगा दी। तो दोस्तों पूरा मामला आपके सामने है, लेकिन एक बात जरा समझिए, उनहत्तर हजार पदों की वैकेंसी थी, ठीक है, जरा समझिए इस बात को, उनहत्तर हजार पदों पर वैकेंसी थी, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो गई, लेकिन उसके बाद दोस्तों छह हजार आठ सौ पदों पर एक नई चयन सूची जारी की गई। यहाँ पर आपको ये समझना है कि उसके अतिरिक्त छह हजार आठ सौ बच्चे आ रहे हैं। तो सोचिए दोस्तों, जो बच्चे आप लोग इंतजार कर रहे थे कि ये नए शिक्षक भर्ती के पद होंगे, ये आपके साथ सीधे तौर पर धोखा है, ठीक है। अगर दोस्तों ये आरक्षण का घोटाला ना हुआ होता तो 6800 जो सीटें, ठीक है, जो नई मतलब लिस्ट जारी की गई, यहाँ पर आपको मौका मिलता, ठीक है, ये समझिए। नहीं तो फिर एक एक पद के लिए दोस्तों मारा मारी है, ठीक है। अगर आप देखेंगे वैकेंसी अठारह सौ चौरानवे शिक्षक भर्ती जूनियर वाली दोबारा से रिजल्ट जारी करने की बात हो रही है, तो सोचिए दोस्त यहाँ पर 1504 पद थे सहायक अध्यापक के, कितने थे? 1504 पद। और दोस्त यहाँ पर घोटाला कितना हुआ उनहत्तर हजार भर्ती में 6800 पदों पर।
19 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी कि बीएड बाहर होगा कि नहीं। हर एक अपडेट पर आप लोग नज़र बनाए रखिएगा, कोई भी खबर दोस्तों आपसे मतलब इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से छूटेगी नहीं। अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चाहे रिजल्ट की अपडेट हो, चाहे शिक्षक भर्ती की अपडेट हो, चाहे दोस्तों घोटाले की अपडेट हो, चाहे tet ctet paper late लतीफ़ी की अपडेट हो। अगर आपने दोस्तों देखा होगा, जरिए इस अपडेट को पहले देख लेते हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के रसायन विज्ञान विभाग में 26 साल बाद कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव की पहल पर शिक्षक भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई है। प्रक्रिया पूरी होते ही विभाग को 42 नए शिक्षक मिल जाएंगे। सोचिए 42 पद हैं। विभाग में शिक्षकों के कुल इक्यावन पद स्वीकृत हैं। वर्तमान में महज पाँच शिक्षक तैनात हैं। एक शिक्षक अवकाश पर है। वर्तमान में शिक्षकों के 45 पद रिक्त हैं। तो सोचिए दोस्तों क्या क्या चल रहा है भैया आजकल। ठीक है, प्रदेश सरकार दोस्तों पाँच सौ अट्ठावन अनुदानित मदरसों में भी योग्य व प्रशिक्षित टीईटी शिक्षक पात्रता परीक्षा पास शिक्षक ही रखेगी। तो हर जगह दोस्तों रोज नियम बदल रहे हैं, कानून बदल रहे हैं, तो जरा आप नज़र बनाए रखा करिए। बाकी दोस्तों DELED 2022 batch ADMISSION की प्रक्रिया लगातार जारी है। अगर आपके घर में कोई भाई बहन दोस्त यार एडमिशन लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, जल्द से जल्द आवेदन कराइए। बाकी जो भी अपडेट आएगी हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। रिजल्ट दोस्तों जल्दी से डाउनलोड करिए, एक बार चेक करिए कि लिंक एक्टिवेट हो गया है कि नहीं। लिंक एक्टिवेट होगा तो सबसे पहले आप लोग अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। बिल्कुल परेशान नहीं होना है। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.